Hello Friends, तो आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जिसे हम गेहूं के आटा और ढेर सारे हरी सब्जी से बनाकर तैयार करेंगे और इस नाश्ता को बहुत ही कम तेल मसाले में बनाएंगे। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह शाम के नाश्ता में खा सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस recipe को बनाने के लिए यहाँ पर हम एक बड़े से बाउल में गेहूं के आटा डाल लिए हैं। तो यहाँ पर हम डेढ़ कप गेहूं के आटा लिए हैं। आप इसे ग्राम में वजन करेंगे तो ये 300 ग्राम जितना होगा। इसी के साथ इसमें हम आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल दिए हैं और इसी के साथ इसमें हम एक चम्मच कस्तूरी मेथी डाल दिए हैं। कस्तूरी मेथी है तो ज़रूर डालिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, इसके बिना भी आप इसे बना सकते हैं। साथ में ही हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दिए हैं और इसी के साथ हम इसमें एक चम्मच तेल डाल दिए हैं। आप तेल के जगह पर इसमें घी भी डाल सकते हैं। और अब हम इन सभी चीज़ों को इस तरह से हाथों से मसलते हुए थोड़ी देर मिलाएंगे, यानी कि डेढ़ से दो मिनट तक इसको मिलाना है। इससे आपका नाश्ता ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और खास्ता बनेगा। तो थोड़ी देर मिलाने के बाद आप देखेंगे आपके आटा का टेक्सचर चेंज हो जाएगा, यानी कि आपका आटा बिल्कुल मुलायम हो जाएगा। तो जैसे ही आपका आटा मुलायम हो जाएगा तो इसको मुट्ठी में लेकर मुट्ठी बांध कर देखिएगा, मुट्ठी अच्छे से बंध रहा है, इसका मतलब इसमें अच्छे से मोयन हो गया है। तो इसी स्टेज पर अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी एक बार में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी को डालिएगा और इस तरह से इसको मिलाते हुए इसका हमें एक सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार करना है। जैसे हम रोटी के लिए डो लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से डो लगाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर डो हमारा तैयार हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस डो को ढक कर रेस्ट पर रख देंगे। डो रेस्ट कर रहा है तब तक इसके लिए हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर स्टफिंग बनाने के लिए एक बड़ा सा बाउल लिए हैं और इसमें हम डाल लेंगे स्वीट कॉर्न। तो यहाँ पर ना हम चार चम्मच कॉर्न लिए हैं, कॉर्न को उबाल कर ले लिए हैं। अगर आपके पास इस तरह के कॉर्न नहीं है तो फ्रोज़न कॉर्न को भी आप उबाल कर ले सकते हैं। और कॉर्न के साथ ही हम इसमें डाल लेंगे दो चम्मच बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच कद्दूकस किया हुआ गाजर और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच जितना बारीक कटा हुआ टमाटर। तो यहाँ पर सब्ज़ी आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जो सब्ज़ी आपको पसंद है वही डालिएगा, जो पसंद नहीं है उस सब्ज़ी को आप हटा सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम डाल दिए हैं एक इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक और दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। हरा मिर्च आप अपने तीखा के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दिए हैं।
और इसी के साथ इसमें डाल दिए हैं एक छोटा चम्मच कूटा हुआ लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स और साथ में ही डाल दिए हैं आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर और यहाँ पर हम ले लिए हैं एक चम्मच ऑर्गेनो। अगर ऑर्गेनो नहीं है तो इसके जगह पर आप पिज़्ज़ा सीजनिंग भी इसमें डाल सकते हैं। साथ में डाल दिए हैं स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक हम पहले भी आटा में डाले हुए हैं तो उसी के अकॉर्डिंग डालिएगा। और यहाँ पर हम ले लिए हैं चीज़। तो यहाँ पर दो चीज़ के क्यूब लिए हैं और इसको हम ग्रेट करके इसमें डाल देंगे। अगर आप चीज़ डालना पसंद नहीं करते हैं या चीज़ नहीं है तो इसके जगह पर आप डेढ़ सौ ग्राम इसमें पनीर कद्दूकस करके डाल दीजिएगा। पनीर से भी बहुत अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर हम चीज़ को ग्रेट कर लिए हैं। तो अब हम यहाँ पर इन सभी चीज़ों को अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे ताकि सभी चीज़ एक दूसरे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना कलरफुल ये स्टफिंग लग रहा है। जितना सुंदर ये स्टफिंग देखने में लग रहा है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। ये नाश्ता आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो स्टफिंग तैयार है तो इसको हम साइड में रख दिए हैं और यहाँ पर जो हम डो रखे थे रेस्ट पर, उसका ढक्कन हटा लिए हैं। डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है तो इसको हम इस तरह से हाथों से एक बार अच्छे से मिला लेंगे। और ये लीजिए हमारा डो बिल्कुल चिकना और सॉफ्ट बनकर तैयार हो गया है। तो इसमें से हम एक मीडियम साइज़ के लोई तोड़ेंगे। जितना बड़ा रोटी के लिए लोई लेते हैं ना, उससे थोड़ा सा छोटा लोई लेंगे और इस लोई को हथेली पर रखेंगे, घुमाते हुए इसको हम पेड़ा के शेप दे देंगे। और अब हम इस लोई को एक चकले के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। और सूखा आटा लगाकर इसको हम बेल लेंगे। सूखा आटा लगाकर बेलने से ना ये चकले और बेलन में नहीं चिपकता है, बहुत ही अच्छे से बेल जाता है। तो जैसे हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं ना, उसी तरह से बेल लेना है। इसका थिकनेस रोटी के जितना ही रखना है। तो ये देखिए रोटी को बेल लिए हैं। इसके बाद अभी यहाँ पर जो हम स्टफिंग बनाए थे ना, उसमें से हम तीन चम्मच जितना स्टफिंग इस रोटी के बीच में रखेंगे। और यहाँ पर इस स्टफिंग को इस चम्मच से हल्का फैला लेंगे, ज़्यादा नहीं फैलाना है। और इस तरह से फैलाने के बाद यहाँ पर हम ले लिए हैं पानी और पानी उंगली में लगाएँगे और इस रोटी के किनारे में इस तरह से लगा देंगे। रोटी के किनारों में पानी लगाने से ना ये अच्छे से चिपक जाएगा। तो इस तरह से इसको हमें पैक करना है। तो ये देखिए इस तरह से रोटी को उठाकर हमें इस स्टफिंग के ऊपर रखना है और चारों साइड से रोटी को इस तरह से स्टफिंग के ऊपर रखेंगे और इसको हल्का प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाएगा। तो इसीलिए हम पानी लगाए थे ताकि ये ईजिली चिपक जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर एक पॉकेट की तरह ये बनकर तैयार हो गया है। तो इसको इस तरह से हाथों से हल्का प्रेस कर देंगे ताकि स्टफिंग पूरे में अच्छे से फैल जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए एक पीस बनाकर हम तैयार कर लिए हैं और आपको मैं पास से दिखा रही हूँ, दोनों साइड से आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह से हम बाकी नाश्ता भी बना लेंगे।
तो ये देखिए यहाँ पर हम सभी नाश्ता को बना लिए हैं। तो जितना हम स्टफिंग और आटा तैयार किए थे ना, उतना में सात पीस बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसको लेकर हम आ गए हैं गैस के तरफ और गैस पर रखे हैं एक पैन। आप पैन के जगह पर तावा भी ले सकते हैं और इसमें डाल लिए हैं एक छोटा चम्मच तेल। इसमें ज़्यादा तेल नहीं डालना है, बस थोड़ा सा तेल में इस नाश्ता को बनाकर तैयार करेंगे। और इस तेल को पूरे पैन में फैला लिए हैं और पैन को हम गर्म होने देंगे। जैसे ही पैन गर्म हो जाएगा तो इस नाश्ता को हम एक एक करके पैन में डाल लेंगे जितना पैन में आ सकता है। गैस के फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखेंगे, इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर सेकेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं सेकेंगे। और यहाँ पर इसको डालते ही नहीं पलटना है, डालने के थोड़ी देर बाद एक एक करके पलट लेंगे और इसी तरह से अलटते पलटते हुए सभी साइड गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर बहुत ही प्यारा सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है, यानी कि नाश्ता हमारा ऊपर से क्रिस्पी हो गया है। तो इसको हम निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे और इसी तरह से बाकी नाश्ता भी बना लेंगे। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार नाश्ता बनकर तैयार है। video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।